सर्दी से मिली राहत बड़ा भोपाल राइपूर का तापमान जाने मोसम विभाग का कुर्वानुमान देखिए मोसम सम्बंदित पूरी खबर मध्यप्रदेश में दो दिन से ठंड से कुछ राहत मिली है वही चतिजगर में भी तापमान में बड़ोत्री हुई है MP में यूनतम तापमान 5 से 60 डिगरी से उपर उठकर 12 डिगरी पर आ गया है वहीं सीजी में भी पारा में बड़ोत्री हुई है हाला कि ये राहत जादा दिनों तक नहीं रहने वाली है मौसम विभाग की माने तो संकराती के जाते ही एक बार फिर मौसम का मिजाश बनेगा और ठंड अपना कहर बरसाएगी मध्य प्रदेश में मौसम का हाल मध्य प्रदेश में कडाके की ठंड से स्विल्हाल राहत मिल रही है यूंतम बड़ोत्री का दोर जादी है प्रदेश के अधिकतर जीलों में 12 डिग्री तक यूंतम तापमान पहुँच गया है कुछ दिनों पहले तक ये 5 से 10 डिग्री के आसपास था बीते 24 गंटे में बाला घाट के मलाज खंड में सबसे कम यूंतम तापमान 8 डश्मलों 2 डिग्री सेल्सियस दर्श किया गया है हाला कि चत्तरपू जीले में मध्यम कोहरा चाया रहा अब अगले 1 से 2 दिन में फिर से खंड का दोर शुरू हो सकता है बात करते हैं 36 गड में भी कम हुई सर्दी 36 गड में भी न्यूंतम तापमान में बड़ोसरी का दोर जारी है पस्टिन से आ रही हवाल से प्रदेश के मोसम में बदलाव हो रहा है प्रदेश में सकते कम तापमान डूमर बाहार में 8.6 डिग्री दर्श किया गया है और राजनानंद गाउं में 12 डिग्री न्यूंतम तापमान दर्श किया गया है सावधान रहने की हैं जरूरत ठन भले ही कम होने लगी है लेकिन सुभर से अधिकतर इलाकों में कोहरा चाया रहता है चुकि कोहरा और ठन पढ़ने लगी है एसे में गाड़ी चलाते समय विशेश सावधानी भरते इसके अलावा ये मोसम कई बिमारियों का भी है इसलिए ठन से बचकर रहे और गर्म कपड़े पहने में आलस न करे इस मोसम में खान पान का भी विशेश दिहान रखे जरूरी होने पर भोर में घर से बाहर न निकले और अगर निकलना ही पड़े तो सीर नाख कान अच्छे से ढख कर निकले खबरों की अधिक जानकारी के लिए आप MP7 News चैनल को सबस्क्राइब करना न भूले देखते रहे हमारे साथ MP7 News कि मात्म ऑप सबस्क्राइब अधिक झालजय को सबस्ognे साथ झाल झाल